दोस्तो अगर आप भी भारत और अफगानिस्तान के बीच पहला T20 मैच देखने के लिए उस साही तो तो वीडियो को जरू लाइक किजिएगा दोस्तो भारत और अफगानिस्तान के बीच आखिर पांच साल के बाद पहला अंतराश्ट्रा मुकाबला खेला जा रहा है जहां इडन गार्डन्स में शुरू हुए इस मुकाबले में भारत ने टॉस जीत लिया है आखिर प्लेंग 11 टीम क्या उतरी है रिंकु सिंग ने कितने रन बना दी है सब आपको वीडियो में लाइव दिखाने जा रहे हैं उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि भारत और अफगानिस्तान में से पहला टी-20 मैच कौन सी टीम जीतेगी अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंटे बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा तो चलिए अब आपका ज़ता समय ना लेते हुए शुरू करते हैं वीडियो दोस्तो जैसे कि आप सभी तो जानते हैं कि भारत और अफगानिस्तान की टीमें अक्सर इंटरनेशनल मुकाबलों में खिलते हुई नजर नहीं आती है लेकिन दोस्तो इस बार ICC के फैसले के बाद यह एलान किया गया कि भारत और अफगानिस्तान की टीमें भी अब आपस में T20 शरंकलाई खिलेंगी और दोस्तो यहाँ पर अब हम सभी को तीन मैच की T20 सीरीज का पहला T20 मुकाबला भारत में ही खेला जाता हुआ नजर आ रहा है जा एक तरफ भारत और अफगानिस्तान इस मुकाबले में हार्दिक पांडिया को सौपी गई है तो वहीं दूसरी तरफ अफगानिस्तान टीम की कमान राशिद खान समाल रहे हैं जो कि अपनी टीम को जिताने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं वहीं हम आपको बता दें कि भारत और अफगानिस्तान चीर प्रतिदुन्दी टीम हैं और पिछली बार जब इन दोनों टीमों के बीच मुकाबला हुआ था तब एक शाक अप में सूपर चार के राउंड में ही है दोनों टीमें भेडी थी और भारत ने 101 रन से जीत भी अरजित कर ली थी और वहाँ पर विराट कोली का शतक भी हम सभी को देखने के लिए मिला था लेकिन अब विराट कोली और रोहित शर्मा जैसे धकड बल्लेबाज तो टीम इंडिया में शामिल नहीं है लेकिन फिर भी भारतिय टीम अपने नए और यूवा प्रतिवासाली बल्लेबाजों के बलबूते पर मुकाबला जरूर जीतना चाहेगी वहीं अगर बात करें मै बस आप जियो सिनेमा एप पर देख पाओगे जहां हिंदी इंगलिस तमिल मल्यालम जैसी अन्या भाशाओं में आप सभी को विकल्प दिये गए हैं इस मैच को देखने के वहीं अगर बात करें भारत और अफगानिस्तान के हेड़ टू हेड आकडों के बारे में तो दोस् बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि भारत और अफगानिस्तान के बीच जंग बेहदी शांदार तो होती ही है और साथ में अफगानिस्तान की टीम इस बार आकडों को जरूर पलटना भी चाहेगी वहीं अगर बात करें मैच के बारे में तो दोस्तों यहां पर मुकाबले मे हर किसी की निगाएं ये सस्वी जैसवाल और रुतुराज गाइकवार पर तो सदी हुई हैं क्योंकि इन दोनों बल्लेबाजों से एक शतक की उमीद पूरा भारत देश कर रहा है तो वहीं दूसरी तरफ रिंकु सिंग मध्यम करम में आकर छके चोकों की ऐसी बरसात करें क कि यहां पर वो अपना शतक भी पूरा कर सकते हैं वो भी महज 40 गिंदों में लेकिन यहां पर यह करना इतना आसान होने नहीं वाला है वहीं बात करें अगर प्लेंग 11 टीम के बारे में तो दोस्तों जो आप सबी को अफगानिस्तान की टीम नजानाने वाली ये खिलती उस पारू की और बफादार मॉमंद खिलते हुए नजर आ रहे हैं तो वहीं बात करें अगर भारत की टीम के बारे में तो भरती टीम की तरफ से रुतुराज गाइकवार और ये सस्वी जैसवाल ने पारी की शुरुआत करी है तो वहीं तीसरे नमर पर सुरकुमार यादव, विंकू सिंग, तिलक वर्मा, हारदिक पांडिया को मौका दिया गया है और गेंदवाजी में जस्प्रिद बूमराप, कुल्दी पी आदव, उमरान मलिक और रसिद क्रिशना खिलते हुए नजर आ रहे हैं बाकि अब आप सभी क्या मानते की भारत और अफगानिस्तान में से पहला टीटोन टीमेच कौन सी टीम जीतेगी अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा